हेलो फ्रेंड्स तो आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आप लोग के लिए भरवा कुलचा लेके आई हूँ। आलू कुलचा एकदम अमृतसर जैसा। घर में बैठे आप अमृतसर के कुलचे का स्वाद ले सकते हैं और बहुत ही इजी मेथड से बता रही हूँ, जिसे आप पहली बार में ही सही तरीके से बना सकते हैं बिना गलती किए हुए। और इसे जो नहीं बनाना जानता है वो भी बिना गलती किए हुए इसे बना लेंगे। एकदम सही मापदंड से, सही ट्रिक से, बहुत ही आसान, आज तक की सबसे आसान कुलचा रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। इतना सरल और इतना सुविधाजनक है दोस्तों कि मैं क्या बताऊँ, आप देखोगे तब पता चलेगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लग जाए, वीडियो आपके दिल को छू जाए, थोड़ा सा भी आपके लिए यूज़फुल हो, तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले जिसमें आपको डो लगाना है वो बर्तन ले लीजिएगा। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम करीब मैदा लिया है। मैदा को करीब मैंने चाल लिया है क्योंकि इसमें डस्ट वगैरह रहते हैं। तो दोस्तों आप मैदा को पहले चाल लीजिएगा। यहाँ पे होल बना देते हैं, इसमें सारी सामग्री हम ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें गुनगुना पानी डालेंगे दोस्तों, गुनगुना पानी डालना है। तो गुनगुना पानी करीब हम अब इसमें चार चम्मच डाल रहे हैं। और आप इसमें घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो दोस्तों, लेकिन आपने अमृतसरी कुलचा खाया होगा तो उसमें बटर का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आज हम कुलचा बटर में बनाएँगे। तो यहाँ पे मेल्टेड बटर है, तो लगभग पहले मैं यहाँ पे आठ से नौ ग्राम मेल्टेड बटर इस्तेमाल कर रही हूँ इसमें। साथ ही साथ इसमें हम यहाँ शुगर है, चीनी है, तो चीनी मैं इसमें डेढ़ चम्मच करीब ऐड कर रही हूँ। साथ ही साथ वन फोर्थ करीब हम इसमें नमक ऐड कर रहे हैं दोस्तों। इतनी इजी प्रोसेस है ये कुलचा रेसिपी है ना दोस्तों कि मैं क्या बताऊँ। आप जब बाहर होटल में, रेस्टोरेंट में कहीं भी इसे ऑर्डर करते हो दोस्तों, और विशेषकर अमृतसर में जब आप इसको खाते हो, बस वही टेस्ट फ्लेवर आपको घर में मिलेगा। बेकिंग पाउडर डालेंगे। बेकिंग पाउडर करीब हाफ स्पून मैं इसमें डाल रही हूँ। साथ ही साथ इसमें बेकिंग सोडा देना है तो बेकिंग सोडा मैं इसमें वन फोर्थ करीब डाल रही हूँ। अब इन सबको अच्छी तरह से हम मिला लेते हैं पहले दोस्तों। दोस्तों इसको अच्छी तरह से एक मिनट करीब हम मिलाते हैं। सूखा ही अभी मिला रहे हैं, पानी ऐड नहीं कर रहे हैं, ताकि जो भी सामग्री हमने इंग्रेडिएंट इसमें डाला है अच्छी तरह से एक दूसरे में मिल जाए दोस्तों। उसके बाद हम पानी डाल के, गुनगुना ही पानी का इस्तेमाल कीजिएगा, पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट सा लचीला एकदम हम डो रेडी करेंगे दोस्तों। इससे आपकी कुलचा जो है दोस्तों एकदम बहुत ही परफेक्ट और बढ़िया बने। साथ ही साथ इसके साथ मैं आप लोग के साथ इसका जो स्टफिंग है इंस्टेंटली बनेगा वो और आप उस इंस्टेंटली जो मसाला हम रेडी करेंगे, वो आप कई तरह व्यंजन में इस्तेमाल कर सकते हो, कई रूपों में इस्तेमाल कर सकते हो, उसका स्टफिंग बहुत ही बढ़िया बनने वाला है दोस्तों। देखिए, बातों ही बातों में हमने इसे अच्छी तरह से मिला लिया है, सारी सामग्री मिल गई है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा गुनगुना पानी ऐड करेंगे दोस्तों। ये देखिए, और फिर हम इसे एक लचीला सा डो रेडी करेंगे। तो दोस्तों देखिए, बहुत ही सॉफ्ट डो है इसका। अभी इसको हमने पूरी तरह गूथा नहीं है। इसको उठा उठा के पटक पटक के आप देखते होगे ऐसे करके पटक पटक के और घींच घींच के एकदम। मैं नहीं देख, दिखा पा रही हूँ क्योंकि दोस्तों एक हाथ से वीडियो भी शूट कर रही हूँ और एक हाथ से बना भी रही हूँ। एक हाथ से मोबाइल पकड़ के तो नहीं हो पा रहा है, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ। एकदम जैसे आप देखते होगे एकदम ऐसे करके घींच घींच के बड़े बर्तन में और एकदम पटक पटक के जैसे बनाते हैं ना, इससे जो हमारा आ, डो होगा बहुत ही सॉफ्ट और एकदम लचीला बनता है दोस्तों। और मैं इसमें थोड़ा सा, अभी थोड़ा सा और मैं इसमें एक चम्मच करीब मैं इसमें और बटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप देखे होंगे अमृतसर की कुलचा जो होती है, भरवा कुलचा, उसमें ना बटर बहुत ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। तो बटर घी की क्वांटिटी, जिनको घी से परहेज है या बटर से परहेज है तो वो थोड़ा सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अमृतसर की कुलचा बन रही है तो उसमें बटर का होना तो स्वाभाविक है दोस्तों। तो इसको और हम ऐसे पकड़ पकड़ के, ऐसे घींच घींच के, उठा उठा के, पटक पटक के एक सॉफ्ट सा हम डो रेडी करेंगे अभी दोस्तों। इसको और हम मथेंगे थोड़ा सा और हम इसको पटकेंगे, गूथेंगे। तो लगभग छः से सात मिनट तक हम इसे बढ़िया से ऐसे करके मिलाएँगे दोस्तों। छः से सात मिनट तक आप इसको बढ़िया से ऐसे करके, ये देखिए, ऐसे करके घींच घींच के ऐसे उठा उठा के पटक पटक के आप इसको गूथिए। आपको मैं नज़दीक से दिखा दे रही हूँ कि ये देखिए कितना सॉफ्ट हमारा डो बन के रेडी हुआ है दोस्तों। और जो भी चीज़ हमने इसमें मिलाई थी कितना लचीला है, कितना सॉफ्ट है दोस्तों, देख सकते हो नज़दीक से एकदम परफेक्ट डो हमारा बन के रेडी हुआ है। अब हम इसमें थोड़ा सा और ऊपर से बटर ऐड करके थोड़ा सा और बटर लगा देते हैं दोस्तों ऊपर से। और इसको हम करीब, अभी मैं इसको करीब डेढ़ घंटा के लिए छोड़ूँगी। अगर आप जल्दीबाजी में हो वैसे तो इसको तीन से चार घंटा छोड़ा जाता है, तब ये बहुत ही अच्छा बनता है। और ना हो सके तो आप इसको आधा घंटा या डेढ़ घंटा थोड़ा सा रेस्ट पे छोड़ दीजिएगा, ताकि जो हमारी आटा है थोड़े से फूल जाए और बहुत ही लाजवाब हमारी रेसिपी बने। तो इसको हम कॉटन के कपड़े से ढक के रेस्ट पे छोड़ देते हैं दोस्तों। दोस्तों, जब तक हमारी डो रेस्ट कर रही है, तब तक यहाँ पे बॉयल आलू मैंने पाँच लिए हैं मीडियम साइज़ के। इसको हम कद्दूकस पे घीस लेंगे, जिससे इसमें गुठली लम्स वगैरह ना रहे। तो आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है, अब हम इसमें फ्लेवर ऐड करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे बहुत बारीक कटा हुआ ऑनियन है, एक मीडियम साइज़ का ऑनियन था, उसको बहुत ही बारीक कट के काट लिया है। अब हम इसमें दो से तीन चम्मच कस्तूरी मेथी देंगे, सूखी हुई कस्तूरी मेथी है। आप चाहो तो इसमें पुदीने की फ्रेश पत्ती भी डाल सकते हो या फ्रेश जो हमारी कस्तूरी मेथी आती है फ्रेश, उसको भी डाल सकते हो। हम इसमें फटाफट से पूरे घर के जो मसाले हैं मैं उसी को इंक्लूड कर रही हूँ दोस्तों। इसमें टोटली जो भी मसाला मैं यूज़ करूँगी घर का ही है, मैंने अपने हाथों से बनाया है। घर के मसाले में बात अलग होती है दोस्तों, और मार्केट का मसाला जो होता है उससे डिफरेंट फ्लेवर होता है। हमारे घर के अपने हाथों से बनाया हुआ मसालों में स्वाद ज़बरदस्त आता है। तो सबसे पहले यहाँ पे अदरक ग्रेट किया हुआ है, बहुत ही बारीक चॉप्ड किया है। साथ ही साथ यहाँ पे बारीक कटी हुई हरी मिर्ची है। साथ ही साथ यहाँ पे हम दोस्तों हाफ़ स्पून करीब हम इसमें दरदरा ब्लैक पेपर दे रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पे हाफ़ स्पून करीब इसको धनी को अच्छे से मैंने भून के फिर बढ़िया से ठंडा होने के बाद मिक्सी में ग्राइंड किया तो हाफ़ स्पून धनी पाउडर है। एक चम्मच करीब यहाँ पे मैं भुना हुआ जीरा पाउडर दे रही हूँ। साथ ही साथ यहाँ पे हाफ़ स्पून करीब चिली फ्लेक्स दे रही हूँ दोस्तों। हम इसमें रेड चिली पाउडर भी दे रही हूँ। तो चिली फ्लेक्स मैंने इसमें डाला है, साथ ही साथ हरी मिर्ची भी डाली है। तो उस हिसाब से आप जो स्पाइसनेस है अपने टेस्ट अकॉर्डिंग आप बढ़ा या घटा सकते हो। अब हम इसमें ब्लैक सॉल्ट देंगे दोस्तों। ब्लैक सॉल्ट से ये बहुत ही अच्छा बनेगा। और यहाँ पे सफ़ेद नमक का भी मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। साथ ही साथ इसमें चटपटा फ्लेवर देने के लिए एक स्पून करीब इसमें चाट मसाला दे रही हूँ। आप चाहो तो आम चूर्ण का भी इस्तेमाल कर सकते हो, उससे भी बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। अब हम यहाँ पे बहुत ही फ्रेश कटी हुई कोरिएंडर लीफ दे रहे हैं। अब हम इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे दोस्तों। इसको बढ़िया से एक साथ मिला लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, कितना चटपटा फ्लेवर लग रहा है, कितना बढ़िया दिख रहा है। और आप इससे ना, ये बहुत इंस्टेंटली है, आप इससे आलू पराठा, कटलेट, ब्रेड पकौड़ा, चॉप बहुत कुछ बना सकते हो और इंस्टेंटली है, जल्दी बन जाता है। और कुछ कम ज़्यादा हो तो आप थोड़ा सा टेस्ट करके इसमें ऐड कर सकते हो कुछ भी। तो दोस्तों, डो को अब हम चेक कर लेते हैं। ये हमारा काफ़ी देर रेस्ट पे इसको छोड़ दिया था, लगभग एक से डेढ़ घंटा इसको हमने छोड़ दिया था। ये देखिए, काफ़ी ये फूल गया है और सॉफ्ट भी हो गया है। इसको हम बराबर मात्रा में लंबा लंबा करके बराबर लोई काट लेते हैं दोस्तों। 200 ग्राम मैदा में लगभग चार से पाँच कुलचा हमारा आराम से बन जाएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, बराबर लोई काट ली है, पाँच लोई बन के रेडी हुई है दोस्तों। तो अब हम इसको गोल गोल जैसे रोटी राउंड करते हैं हाथों में राउंड कर लेते हैं दोस्तों। साइज़ बड़ा छोटा आप अपने अनुसार कर सकते हो। ये दोस्तों गोल गोल कर दिया है रोटी जैसा। ये देखिए बहुत ही जो हमारी डो है ना, बहुत सॉफ्ट और लचीली बन के रेडी हुई है एकदम। अब हम इसको और एक बार पंद्रह मिनट ढक के कपड़े से रख देते हैं। दोस्तों पंद्रह मिनट हो गया है, इसको हम निकाल लेते हैं। अब हम इसको भरेंगे, स्टफिंग करेंगे। दोस्तों आज हम जो कुलचा है ना थाली पे बनाएँगे, बेलन और चकले की ज़रूरत नहीं है, बेलेंगे भी नहीं, एकदम हम हाथों की सहायता से ही एकदम कुलचा बनाएँगे। तो सबसे पहले हमने मैदा को इसमें पूरा डाल दिया है। अब हमारी जो लोई थी वो ले लेंगे और हाथों की सहायता से इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। देखिए ये इतना सॉफ्ट है, लचीला है कि ये खुद पे खुद बड़ा होता जा रहा है। अगर आप चाहो तो बेलन और चोकला पे भी ये कर सकते हो, लेकिन मैं हाथों से इसे थाली पे बना रही हूँ। तो दोस्तों अब हम इसकी लोई बना लेते हैं, गोल गोल कर लेते हैं जो हमारा स्टफिंग है आलू का। तो दोस्तों इसको गोल कर लिया है आराम से। अब यहाँ पे देखिए रोटी हमारी बनी हुई थी, इस पे डाल देते हैं। अब हम इस रोटी को जैसे आप पराठा रोल करते हो ना दोस्तों, उस तरह से इसे लॉक कर देना है, बढ़िया से इजीली ये हो जाएगा। दोस्तों इसको लॉक कर लिया है। अब हम इस पर थोड़ा सा और आगे पीछे मैदा जो है, सूखा हुआ मैदा डस्ट कर देते हैं और दोनों हाथ से इसको अच्छी तरह से चारों तरफ करते हैं। इस तरह से करने से क्या होगा, जो हमारी कुलचा है किसी तरफ से मोटी रहेगी, किसी तरफ से पतली रहेगी। जैसा आप होटल में ऑर्डर करते हो ना, तो वैसा ही टेस्ट आपको लुक घर में मिलेगा दोस्तों, और देखने में बहुत ही और खाने में भी आनंद आएगा दोस्तों। तो दोनों हाथ से, एक हाथ से आप ऐसे ऐसे कर लीजिए। ये देखिए दोस्तों, हाथों से इसको बढ़िया से हमने सेट कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा हम पानी लगा लेंगे। ये देखिए चारों तरफ थोड़ा सा हम पानी देते हैं। पानी देने के बाद दोस्तों इस पर हमने रेड चिली पाउडर स्प्रिंकल कर दिया है। अब हम हरी धनिया पत्ता डाल देंगे। आप कस्तूरी मेथी भी डाल सकते हो, उससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और इसको हम थोड़ा सा ऐसे करके प्रेस करते हुए चिपका देंगे। मैंने पहले ही हाई फ्लेम पे गरम कर लिया था दोस्तों। बेसिकली जो कुलचा होती है वो तंदूर पे बनती है, अवन में बनती है, लेकिन आज हम तावा कुलचा बनाएँगे। अब मैंने गैस को लो टू मीडियम कर दिया है क्योंकि बहुत ही गर्म हो गया हमारा तावा और इस पर हम थोड़ा सा पानी का जो है छिड़काव कर देंगे दोस्तों। अब इसको हम हाथों में उठा लेंगे दोस्तों और यहाँ पे थोड़ा सा हम इस साइड पानी लगा देंगे। अब हम इसको तावा पे ऐसे करके दे देते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये अपने आप ही फूल रहा है, एकदम फूला फूला बन रहा है दोस्तों। अब हम इसको जो है ऐसे करके उल्टा देंगे दोस्तों इस पे। ये देखिए ऐसे कर दिया है और लो टू मीडियम पे इसको दो से तीन मिनट पका लेते हैं। दोस्तों दो तीन मिनट के बाद इसको तावा को सीधा कर लिया था। कितना परफेक्ट चारों तरफ़ से कलर निखर के आया है, बहुत बढ़िया ही। और इस साइड भी हम उल्टा लेते हैं अब। ये भी हमारा देखिए बढ़िया बन के रेडी हो गया। इस तरह से मैं सारे कुलचे बना के रेडी कर लेती हूँ। तो ये लीजिए दोस्तों, आपकी अमृतसरी कुलचा बन के रेडी हो गई है। अब हम इसमें एक चीज़ की कमी है, घी या बटर लगा देंगे। जिनको घी पसंद है वो घी दे दीजिएगा, जिन्हें बटर पसंद है वो बटर दे दीजिएगा। ये देखिए अपने आप बटर जो है मेल्ट हो रही है दोस्तों, क्योंकि हमारी कुलचा जो है गरम है, इसीलिए अपने आप मेल्ट हो जाएगी। ये लीजिए दोस्तों, सारे में बटर लगा दिया है। कम ज़्यादा आप अपने मर्ज़ी के अनुसार इसे डाल सकते हैं, इस्तेमाल करके खा सकते हैं। बहुत ही ईज़िली प्रोसेस से मैंने आप लोग के साथ शेयर किया है दोस्तों। देखने में तो देख ही सकते हैं कि घर में एकदम इजी प्रोसेस से हमने होटल से, रेस्टोरेंट से भी बेहतरीन अमृतसर आलू वाली कुलचा बनाई है दोस्तों। इसे इजीली प्रोसेस से बनाइए, फुल फैमिली के साथ, दोस्तों के साथ इसे एंजॉय कीजिए। इसे छोले के सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं, पनीर की सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं, चटनी, रायता, जिसके भी साथ खाएँगे आप, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो घर में एकदम होटल, रेस्टोरेंट स्टाइल अमृतसर जो हमारे कुलचा है, घर बैठे ही पता चलना चाहिए। तो बस लास्ट प्रोसेस है, इसको हम चारों तरफ़ से चूड़ते हैं दोस्तों। ये देखिए बढ़िया से चुरा रहा है, तभी एकदम घर बैठे आपको अमृतसर कुलचा का स्वाद लेने में मज़ा आएगा दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी प्यारी प्यारी रेसिपी के लिए। Bye bye, take care.